Hello dear students, how are you? I hope you are all fine. Let us start our GK book class first lesson 29. Lesson name is my country. अपने देश के बारे में जानेंगे तो फर्स्ट आपको जो बताया गया वो है जो हमारे प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है मिस्टर रामनाथ कोविंद और जो हमारे प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर हैं वो कौन है नरेंद्र मोदी। अब यहाँ वो लिखता है India's fourteen president is Ramnath Kovind. जो फोर्टीन नंबर के प्रेसिडेंट है वो कौन है? रामनाथ कोविंद, जो एट प्रेजेंट है। और our current prime minister is Narendra Modi. और हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन है जो वर्तमान में इस समय है? वो है minister Narendra Modi. Now complete the name of our national symbols. हमें यह नीचे नेशनल सिंबल दिए गए हैं जिनके बारे में हमने बताना है कि कौन से हैं। तो आर नेशनल एनिमल, हमारा नेशनल एनिमल कौन है? पिक्चर में दिखाया गया है, ये है टाइगर। तो जो नेशनल एनिमल है वो है बंगाल टाइगर। नेक्स्ट है आवर नेशनल बर्ड, हमारा नेशनल बर्ड कौन सा है? पीकॉक। पीकॉक मीन्स मोर। तो आर नेशनल बर्ड कौन सा है? पीकॉक। आर नेशनल फ्रूट, हमारा राष्ट्रीय फल कौन सा है? ये आप सबको भी पसंद है, कौन सा है? मैंगो। कौन सा है? मैंगो। नेक्स्ट है आवर नेशनल ट्री, हमारा नेशनल ट्री कौन सा है? बनियन ट्री। और आर नेशनल फ्लावर लोटस। तो इस लेसन में हमने क्या क्या पढ़ा? हमारे प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिस्टर नरेंद्र मोदी। और जो प्रेजेंट प्रेसिडेंट है जिनका रैंक कौन सा है? Fourteenth, Ramnath Kovind. Our national animal Bengal tiger. Our national bird peacock. Our national fruit mango. Our national tree banyan. Our national flower lotus. Come to the next lesson. Next lesson है हमारे पास lesson thirteen, religious of India. Bharat के अंतर्गत जो डिफरेंट रिलीजन्स हैं उसके बारे में बताया गया है। या आपको डिफरेंट पिक्चर्स दी गई हैं और ये बताना है ये कौन सी रिलीजियस यानी कौन से धर्म से सम रिलेटेड है। तो जो फर्स्ट पिक्चर आपको दिखाई गई है ये है मॉस्क्यू। क्या है? मॉस्क्यू, जो मस्जिद, जिसमें मॉस्क्यू में कौन जाते हैं? जो मुस्लिम लोग होते हैं वो अपनी प्रेयर कहाँ करते हैं? मॉस्क्यू यानी मस्जिद में। जो सेकंड पिक्चर है ये है चर्च। कौन किसकी है? चर्च। यहाँ पे कौन से लोग जाते हैं? क्रिश्चियंस लोग। जो क्रिश्चियन धर्म को मानते हैं वो किस में जाते हैं? चर्च में प्रेयर करने के लिए जाते हैं। नेक्स्ट है टेम्पल। हिंदू लोग कहाँ जाते हैं? टेम्पल में। और फोर्थ है गुरुद्वारा। और यहाँ पे कौन लोग, कौन से धर्म के लोग जाते हैं? सिख धर्म के लोग कहाँ जाते हैं? गुरुद्वारा। इन जगह पे आप गुरुद्वारा है, यहाँ आप भी जा सकते हो। और ये जो पिक्चर है ये है गोल्डन टेंपल की हमारे यहाँ। कौन सी की है? गोल्डन टेंपल गुरुद्वारा है। ये कहाँ पे है? अमृतसर में है। ये उसकी पिक्चर है। तो यहाँ पे कौन से सिख धर्म के लोग जाते हैं। अब now come to the next lesson. Next next lesson हमारे पास है लेसन नंबर थर्टी वन। यह है फेस्टिवल ऑफ इंडिया। आपको पता है, आपने अपने ईवीएस में पढ़ा था, जो इंडिया है वो किसकी लैंड है? त्योहारों का देश है। India is the festival of land. त्योहारों का देश है, यहाँ डिफरेंट टाइप के त्यौहार मनाए जाते हैं। तो यहाँ पर हम जो पहले पढ़ेंगे वो त्यौहार जो हम मनाते हैं कौन सा है? फर्स्ट कहता है this festival is popularly known as the festival of light. ये कह रहा है ये त्यौहार कौन सा है जो फेस्टिवल ऑफ लाइट के नाम से जाना जाता है? आप सबको पता है, आपने पढ़ा है, तो कौन सा है? टेल मी। हाँ, yes, this is Diwali, festival of light Diwali. Next है this is this festival is celebrated after the completion of a month of fasting called Ramzan. कहते हैं ये कौन सा फेस्टिवल है जो एक महीने की ये फास्ट रखने के बाद मनाया जाता है, रमज़ान जिसे बोलते हैं, जिसे हम रमज़ान भी बोल देते हैं हम भाषा में, उस पर बनाया जाता है। तो ये मुस्लिम लोग बनाते हैं, एक महीना फास्ट रखते हैं, फिर जब वो त्यौहार मनाया जाता है उसको हम शॉर्ट में ईद बोलते हैं। यहाँ पे उसका नाम पूरा है ईद उल फितर, ईद उल फितर। थर्ड है this festival celebrated the birth of Jesus Christ. किसके बर्थडे पर? जीसस किस जीसस क्रिस्ट के बर्थडे पर कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? वो है क्रिसमस। नेक्स्ट है festi this festival is also known as Vijayadashami. कौन से फेस्टिवल को विजयदशमी के नाम से जाना जाता है? तो ये आप जानते हो, ये है दुशहरा। ठीक है ना। इस दिन श्री रामचंद्र जी ने क्या किया था? रावण को मारा था, ठीक है ना। और बुराई की अच्छाई पर, अच्छाई की जो है बुराई पर विजय हुई थी, यानी कि उस दिन अच्छाई जीती थी। नेक्स्ट है this festival is known as the festival of colour. Festival festival of colours के नाम से कौन से फेस्टिवल को जाना जाता है? होली, क्योंकि होली पर हम रंगों के साथ खेलते हैं, इसलिए इसे कौन सा फेस्टिवल कहा जाता है? Festival of colours. Next है write the name of this national holidays. अब ये कुछ नेशनल हॉलीडेज है जो हमारे राष्ट्रीय त्यौहार हैं, वो है, वो तीन हैं हमारे, आपने बताना ये कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले आता है twenty six January. Twenty six जनवरी को क्या होता है? रिपब्लिक डे। इस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था, तब से इसको रिपब्लिक डे कहा जाता है और इसको हम बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। और अब तो ट्वेंटी सिक्स जनवरी आने भी वाला है, उस दिन हमें टीवी पर परेड देखने को मिलती है। नेक्स्ट है सेकेंड अक्टूबर।
या टू अक्टूबर भी बोल देते हैं। तो टू अक्टूबर को क्या, किसका बर्थडे होता है? गांधी जी का। तो उन्हीं के जन्मदिन पे क्या बनाई जाती है? गांधी जयंती। ये भी हमारा नेशनल हॉलीडे है। और तीसरा जो थर्ड नंबर पे है वो है फिफ्टींथ अगस्त। फिफ्टीन अगस्त को कौन सा डे मनाया जाता है? इंडिपेंडेंस डे। इसका मतलब है इस दिन हमारा जो देश है स्वतंत्र हुआ था, ठीक है। हमारे देश के ऊपर अंग्रेजों ने शासन किया था, तो उससे हम कब आज़ाद हुए थे? फिफ्टींथ अगस्त को। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है, अच्छे से करना। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। ये हमारा लेसन यहाँ कंप्लीट होते हैं। Thank you, have a nice day.